गईज यहां पर देखें, कितना बड़ों नदी देखा रहा है आपको लेकिन इस ज इसका नाम है सिकाव का धार यहां पे लोगों को इतना जन आने जाने में इतना समस्या होता है यह देखिए उधार एक भाई जी इस पानी महें आ और जा रहे हैं यह तीन महिना पहले इस महें आने जाने का रास्ता पूरा बंद था दिखाये कैसे वो लोग को जाना परता है पूरा सिलेंसर पानी खुश जाएगा उनको फिर भी उन लोग को जाना पर रहा है बहुत मजबूरी है नितीस बाबु बरे बरे दावे करते हैं कि हमारा गरामीन सरक योजना परधान मंत्री सरक योजना कौन कौन सरक योजना यहाँ पर कौन योजना काम नहीं किया है यह हमारे दादा पर दादा क्या बनाये गया यह पूल और पुलिया है देखा रहा है देखिए पूराने जवाने कहा कैसे पुल बनाया जता है उसका नकसा देखा रहा है आपको बढ़िया से देखिए यही वह नक्सादिक पूल है जो अंग्रेजों के जवाने के बनाये गया पूल है देगे इसको किस तरीका से बनाये जाता है मतलब इसमें को जरूरत रही है आईरन का इसमें लोहा होगे रहा है जो देख रहे है न एक भी का पीलर नहीं है पहले अंग्रेजों के जवाने में केवल तो इट और बालू सिमेंट आव भी क्या है ऐसा बालू सिमेंट जो कभी भी टूट नहीं सकता है वह ऐसा बनाया गया यह पूला है लेकिन इतीस बाबू ने इस पूला को बनाने के तो बात ही छोरिये रिपेरिंग करने के तो बात ही छोरिये कम से कम आने जाने का रस्ता भी नहीं बना पाये हैं यह यहां के परधान लोगों का कारे यह इस अंग्रेजों के जवाने में बनाये गया पूल पूलिया को रिपेरिंग बनाने के बाते छोरिये कम से कम डाइभर्जन भी नहीं बना पाते हैं और नितीस बाबु बरे बरे दावे करते हैं कि गाओ में टोला में महला में सारे जगह पर सरक बना दिये हैं यही सरक बना हुआ है देख लिजिए यह मैं देखाते हैं यहां के सरक क्या है नक्सा देखा रहा है किस परकारे देखिए लोगों को तो आना परता ही है और जाना परता ही है लेकिन यहां मुर्चाइकिल बाइक सेलेंचर में पानी घुश जाता है यहां पर कौन नहीं देखने वला है क्यों नहीं देखने वला है अपने दुख तकलिप को खुद ही हरन कर लेना है इसे बात को आगे तक नहीं पहुँचाना है यहां पबैल भाइसी का भी धुलाई यहीं पर होता है यह अभी बाड रही है उसके बाद का हालत देखा रहे है जब बाड आता है तो कितना पानी रहता है बाबू कितना लगबक तुम्हारे इतना मेरे से थोड़ा चोटा इतना रहता है पानी और वहाँ पे कितना रहता है जूट नहीं न बोलने हो देद किए बच्शे लोग जूट कभी भी नहीं बोल ये वही पूल है नहीं बन्या के कारण एक चोटा सा जोगार लगा दिया गया बिहार चोड़िये इंडिया में जोगार लगाना सब कोई जानते हैं तो इसी पूल को रख दिया गया उपर से क्या माटी इतना कम रख दिया गया ताकि लोग मुड़ साइकल और साइकल का इतना पानी हेल कर आजा करें तो गाइज अभी मैं हूँ बिहार के सितामरी जीला के रुपावली गाओ में सितामरी टाउन से पांच-छे किलो मिटर दूर केवल छे किलो मिटर नहीं पांच किलो मिटर दूर और कोईली गाओ में यह पूल परती है ठीक है और एक वहां अंदर पानी में मस्ती कर रहा है एक बच्चा है और यह आप क्या देख रहा है पता है आपको यह बंसी है यहाँ बंसी हजार आप देख लिजिएगा जब बारिस का मौसम आता है तो यही इसको बोलते हैं लहका लगाना एक मचली को फसाने के चकर में दूसरे मचली का भी जान इस तरीका से बांध दिया जाता है देखिए किस तरीका से बांध दिये ताकि इसमें बरे मचली आए और छोटे मचली को खाने के प्रेस करे तो वो भी इस बंसी के माध्यम से छट पटाते हुए पकर्ण मे तो ये भाई जी देखिए मछली मार रहा है क्या नाम है तुभाय जिसान अपका मछली पक्राb में आता है कीतना पकर लेते हैं क्या क्या पकरर रह तक दिखाईए गराई गराई किया होता दिखाई एक कैसे बेचते हैं कि अपने लिए बनाते हो अपने लिए यह देखिए यह बच्चा इतना पकार के रखा है और इसलिए पकार के रखा है ताकि यहां पर बारिस आ जाता है पानी आ जाती है तो चलिए इस पूल तो बाना नहीं है पहले यह जानते है इससे पहले लोग कैसे लोग जाते थे बताइए पहले पहले रोड़ था पचास साल पहले पाद यह चोटा सा फूल को बनाया गया अब उस पूल को भी पूरी नहीं बना दिया गया क्यों क्योंकि एक भाई से बतार है यहां के मुखिया जी यहां पंचाहत समिति में खरा हुए थे मतला हार गए तो वो भी नहीं बना तो जो बने है उनसे भी नहीं हुआ पांच साल में भी नहीं हुआ उनसे भी नहीं हुआ अब देखते हैं इस इलेक्शन के बाद यह पूल बनता है या नहीं बनता है कितने साल पुराना अंकल यह होगा 30-35 साल पुढा न आपका तो सादियों नहीं हुआ होगा उस्ता हम भी मचरी मारते है नहीं हमोगोगण दालिजमारत यादे नहीं है साहिद हम लोग यह खिलके आते हैं के जाते हैं मतलब किंड के खेल थे पहले कान सा कर खेलते हैं मैं भूल गयए आप देखिए इये देखी है यह देखिए मचली भारते है पराईश क्या और रहे हैं मतलब लगा कर एक मचली को फसाने के लिए दूसरा मचली को जान में मतलब पेट में उपर से बंसी को घुसा दिया जता है और उसके बाद छोड़ दिया ता पानी में ताकि तुम जिन्दगी जी ओ और दूसरा मचली आये आज उसको खाये उसके बाद वह भी फस जाएगा मतलम कि एक मचली छोटा है तो वो तो ज़्यादा केजी का होगा इन्हीं बारा होगा तो कम से हम सब का पेट तो भड़ेगा पैसा भी बेचेंगे तो ज़्यादा में है यह देखिए लाइन से यह बंसी लगा हुआ है ऐसा आप कहीं नहीं देखे हुएगा और इधर भी बहुत सारे बंसी लगी हुई है इधर देख सकते आप और यही रोड है जो बरे बरे नेता लोग डावे देते रहते हैं इलेक्षन से पहले नहीं इलेक्षन के टाइम अड़ जो बर इलेक्षन वेल जीत जाते है तो लोग का कोई गाम नहीं रहता है कि बने या ना बने इसमा हे तो हमको जाना नहीं पड़ता है क्या अंगल जी कितना पुराना ये पूल है बहुत पुराना है फीर भी एकिस साल से उपर है ना अत्क आप कितने वह सिर्ग फम्हाई हैं 107 वाज अभी तो आपको इसमां जाने में समस्या होता है समस्या होता है। क्या कहना चाहेगा पर्धान लोगों से बनना चाहे पूल लौग को अगर शर्म लगता है तो इस बार के उलेक्टशन में। जीतने भी लोग जीता उन लोग से बिंती है जरूर इस पूल को बना दीजेगा नहीं बनेगा आपसे तो कम से कम यह डाइभर्जन को बनाने के प्रयास जरूर किजिएगा जब तक नहीं बनाएगा फीरा कर अभी तो नाम लेकर नहीं बीडियो बना रहे हैं जब इस तरीका के वीडियो और देखने के लिए दे मार्केट न्यूज चैनल को कर लिजे सब्सक्राइब ताकि आपका भाई गाव में टोला में महोला में सीटी में जाके मार्केट न्यूज के माध्यम से अपरधान लोगों को कान में खुजली होने वाले लोगों को कान को खोलने का काम बिनोध सुकलाक करता रहेगा तब तक जै हिंद